दोस्तों स्वागत आपको अपने यूटूब चनल टार्गेट सिविल सर्जेस में आज 6 दिसंबर और मद्रदेश के डेली करेंट अफर में आज हम 6 दिसंबर जितने भी इंपोर्टेंट करेंट अफर होंगे उन पर डिसकास करेंगे तो लेक्चर लास तक ध्यान से वह भी एक बार में आपको अनले 300 रुपीज पेग करना है और एक साल की वैलिडिटी के साथ आपको एक्टिव हो जाएगा और अगले एक साल में जो भी न्यू टैसरीज पर आईगी वह भी आपको इस प्रोपास में एड़ कर दी जाएगी वह भी बिना किसे एक्स्रा चा आपको कितने रुपए में मिलेगी 300 रुपीज में मिलेगी दोस्तों यह आफर आपके लिए लिमेंटेट टाइम के लिए है तो अभी आप एसरीज जॉइन कर सकते हो पर इक सबस्क्राइब करने की लिंक आपको हमारे वीडियो को डिशन बॉक्स में मिल जाएगी सबसे प आना को मद्य ब्रदीर साहित्यकारप मिलेशकार 2020 से संभानित्क याएगा और यह शितो कंद हमारे मद्य जॉद्दी सरकार। राश्ट्री लतामंगिसकर सम्मान से सम्मानित किया गया है बात करें हाँ आपर अलका यागनिक की तो अलका यागनिक को भी राश्ट्री लतामंगिसकर सम्मान 2013-14 से अभी हाली में सम्मानित किया गया है बात करें हमें आपर विवेक अगनियोतरी की तो विवेक अगनियोत्री को भी हमारी मदप्रदी सरकार के द्वारा राष्ट्र किसोर कुमार सम्मान 2021 से सम्मानित किया है विवेक अगनियोत्री का सम्मंद भी हमारे मदप्रदेश के गौली अडिश्टीक से है और यह डारेक्टर है इसको सने वारा हाली में केरल में आयो जीत 65 राइफल सुटिंग चैंपियंशिप में हमारे मदप्रदेश राजी सुटिंग एकडेमी के किस खिलाड़ी ने रज़त पदक जीता है दोस्तों यह जीता है इस्वरी प्रतापसियन तो मर ने तो इसका आइसर कहले का उज़ाएगा option number C ठीक है इस्वरी प्रतापसियन तो मर ने अभी हाली में केरल में आप जीत 65 सुटिंगंशिप में सिल्वर मिडल हासिल क्या है और इस वरी प्रतापसिये तोमर का संबंद किस अडिस्टीक से है दोस्तों तो यह खरगॉंड स्टीक से है और यह ओलम्पियन भी है और आई कि SSF World Cup 2021 न्यू डेली में 50 मिटर एयर राइफल 3 पोजिशन में इनके द्वारा स्वर्न पदक जीता गया था और 10 मिटर एयर राइफल पूरुष टीम वर्ग में इनके द्वार रजत पदक जीता गया था इस वरी प्रतापसिये तोमर का संबंद किस खेल से हैं सुटिंग से ह इनका संबंद किस जीले से हैं तो खरगॉंड श्टीक से हैं अब बात कराएं में आपर मनीशा कीर की तो देखी मनीशा कीर को अभी हाली में हमारी मद्दप्रदीस सरकार के द्वारा खेले के छेत्र में दिया जाने वाला सरवोच पुरुषकार विक्रम पुरुषकार 2021 से मनीशा कीर न इस्वर्नापदग जीता थो और बात कराएं में आपर सुमा सिधार्थ शिरूर की तो इनका संมंधत भी सुटींग से हैं दोसतो और सुमा सिधार्थ सीरूर की नाम याद रखएंगगपजी सुटिंग एकडेमी की कोच है और इनको अभी हाले में भारत सरकार के द्वारा कोचे इसको दिया जाने वाला सरवुच पुरुषकार रोनाचारे पुरुषकार 2022 से समानित किया गया है बात करा हम यहां पर चिंक की यादों का समंद की स्केल से है तो चिंक की यादों का आविण गद्विह प्राइन कियर संबंद नां यादअ को यहां पर शुटिंग में की चिंफ्मेंसिपा आविजन कहां पर किया रहा है यह किरल में किया जा रहा है इसका आजन कब से कब तक किया जाएगा यह 20 नवंबर से लेकर 9 दिसंबर तक चलेगा नेक्स कुसने हमारा हाली में हमारे मद्रप्रदेश के मुख्यमंदर शिवरासी चुवारनी मद्रप्रदेश के जनन आयक टाटयां बील की प्रतीम नावरन कहांब पर किया है तो इसका आंसर होजएगा और देखिए अभी हाली में तो यह 4 दिसंबर को मना जाता है यहां पर 15 नमबर की डेट भी यादर कीगा बिरसा मुंड़ा जयनती कब मना जाती है तो यह 15 नमबर को मना जाती है 15 नमबर को मनांम जाती है 15 नमबर को 35 नमबर को मना जाती है पर 16 नमबर को क्या जाती है चाहती है अब इसका 5 Time नमबर भी ठीक है धनिया अभी हालि में मदऴचाइक एक उत्पाद से चैनीत किया पर्टो कोंदुकुट के लिए एक उनुपूर एक तुदिक को नाम गयाद रुख़ ego डिंडोरी, अनुपपूर, मंडला और सिंगरोली ठीक है आप इसको याद कैसे कर सकते हो Dams, Dams, इन जिलों का उत्पत कौन सा है तो कोदो कुटकी है Dams से याद रखेगा, D से डिंडोरी, A से अनुपपूर, M से मंडला और S से सिंगरोली और चना कैसे याद रखेगे, D마, Dha, Darya से क्या उत्रों हों भुआयों हो जाएगा, Tomato कैसे याद मैं निमकी पत्तीक हो, जो है सब्रतिश्चत वाकते हैंह देश में, Tomato सब्सक्स भजब कोईयेगा dan 12,TH इस तो इसाइं अब सर्थ करते हो आज की गरेंट एफिर तो आज की गरेंट एफिर में पहला गोस्तान है हमारा हाली में थाइलेंड में आउजित एसेन रोइंग चैंपियंशिप में मदप्रदेश रोइंग एकाडमी के प्रभाकर राजावत ने अंडर 19 में सिंगल स्कुल्स की 2000 मिटर इस परदा में कौन सा पदक जीता है तो इनके दोरा स्वर्न पदक जीता गया है तो इसका आंसर हो जागा और यह है प्रभाकर राजावत इनका सम्द हमारे मदप्रदेश के किस तो बिन डिस्टीक से है तो अभी हाली में एसेन रोइंग चैंपियंशिप का आउजिन कहां पर किया गया था तो यहाँ पर हमारे मदप्रदेश रोइंग एकडमी के प्रभाकर राजावत ने इंडर 19 में सिंगल स्कॉल्स की 2000 मिटर इस परदा में याद रखी का 2000 मिटर इस परदा में स्वर्न पदक जीता है नेक्स कोशन है हमारा देखी दोस्तों अभी हाले में 5 दिसंबर से लेकर 11 दि तक आठवा खजुराओं अंतराश्ट्री फिल्म फेस्टिवल का आउजन कहां पर किया जा रहा है तो यह खजुराओं में किया जा रहा है तो इसका सुबारम किसके द्वारा किया गया है तो यह किया गया है धिरेंद्र क्रशन सास्त्री जी के द्वारा तो इसका आंसर हो है हमारे मदब्रदेश के ब्रैंड अमेजडर है और देखिए जो 2021 का खजुराओं अंतराश्टी फिल्म फेस्टिवल का आउजन किया गया था तो इसमें लाइफ टाइम अचुमेंट पूरुसकार से गोविंदा को समानित किया था अब बात करें हम यहां पर खजुराओं की सच neighbors समय गया था और 1989 में साची को सामिल किया था और 2003 में समय क्या गया था खजराओं हमारे मंद्रप्रदेश के चितरपूर डिश्टीक में है महाबोधी महुत्रो का आयोजन कहां पर किया जाता है तो ये साची में किया जाता है निर्जनी महुत्रो का आयोजन अली राजपूर डिश्टीक में किया जाता है हनुवंतिय ठबु कहां पर है हमारे मदब्रदेश के खनवर स्टीक में है अंतराष्ट्री वन मेले का आउजन कहां पर किया गया था तो ये बोपाल स्टीक में किया गया था और विज्ञान मेले का आउजन भी कहां पर किया गया था तो ये महसवर में किया जाता है और महसवर हमारे मदरब्रदेश के खरगॉन श्रीक में है ये आठवा खजुराओ अंतराश्ट्री फिल्म फेस्टिवल पांच से ग्यारा दिसंबर तक चलेगा खजुराओ अंतराश्ट्री फिल्म महसवर के प्रमुख राजा बुंदेला ने बताया है कि इस वर्स नसा मुक्ति सहीत जवानी किसानी और पानी को लेकर थीम निरदारित की गई है और जर्मन कनाड़ा की फिल्म मेकर भी इस फिल्मों में भाग लेंगे और कुछ देशों के राजदूद भी इस फिल्म महसवर के आज़न में सिरकत करेंगे हाले में हमारे मद्रप्रदेश के किस सहर में नो थूतु अभियान चलाया जा रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा option number eight इंदौर इसका सुभारम किस ने किया है तो इंदौर के महापवर पुस्यमित्र भारगों ने इसका सुभारम किया है तो देखिए स्वचता अभियान में 8 स्पोर्ट से सहर के दिवारों को मुक्त किया गया है 19 स्थानों पर सुमवार से 9 थुतु अभियान चलाया गया है यानि यह कब से चलाया गया है पांच दिसंबर से चलाया गया है ठीक है और इसके लिए अभ्यान के माद्यम से नागरिगों को स्वच रखने की अपील की जाएगी माप और पुछ सिमित्र भारगाउने नो थूतू अभ्यान का सुभाराम किया है Next question है हमारा National Investigation Agency यानि NIA का थाना मद्दप्रदेश के की सहर में खुलेगा तो यह हमारे मद्दप्रदेश की राजधानी भुपाल में खुलेगा तो इसका answer हो जाएगा option number B और यह NIA के कौन से थाना होगा तो यह 3 थाना होगा ठीक है अभी तक हमारे देश में NIA के 12 थाने खुल चुके है और भुपाल में यह 3 थाना होगा और बात कर हम NIA की तो इसकी full form क्या होती है National Investigation Agency इसकी स्थापना 2009 में की गई थी और इसके अभी डारेक्टर जनरल कोन है दिनकर गुपता है और यह किस मिनिस्टर के अंडर में आती है हो मिनिस्टर के अंडर में आती है यह important point है याद रखिएगा तो देखिए मद्दप्रदेश में आतंकी संगटनों और आतंकीयों के मामले में अब सीधे कारिवाई के लिए NIA रहेगी इसे रोकने के लिए अब National Investigation Agency अपना दफ्तर बोपाल में खोल रही है नेक्स कोशन दोस्तों हमारा अंडर 19 महिला वर्ड़कप तो इसमें खेलने वाली बोपाल की पहले महिला क्रिकेटर होगी पूजा वस्तरकार का नाम याद रखी इनका समद्ध में मद्प्रदेश से है और यह भी भाती महिला क्रिकेट टीम का प्रतिनिदी तो करती है पूजा वस्तरकार का समद्ध किस जीले से है तो सैडोल डिस्टीक से है अभी हाले में महिला T20 वर्ड़कप का आउजन कहां पर किया गया था तो यह न्यूजिलेंड में किया गया था यहां पर जीता कौन था ऑस्ट्रेलिया जीती थी रनर अप कौन रही थी इंग्लेंड रही थी ठीक है तो यहां पर पूजा वस्तरकार ने पूरे टूनामेंट में सबसे लंबा चक्का लगाया था संद्या अग्रवाल का नाम भी याद रखेगा संद्या अग्रवाल भी हमारे मदप्रदेश से सम्मान दीत है कहां से है यह इंदोर से है और संद्या अग्रवाल भारती महला क्रिकेट टीम की कैप्टन भी रह चुकी है सुब्दा भूसले का नाम भी याद रखेगा सुब हमारे मद्दप्रदेश क्रिकेट टीम के कैप्टन कों थे आदित थी सिरिवास्तों थे और कोच कों थे चंदरकान पंडित थे तो यह मुस्ट इंपोर्टेंट है याद रखिएगा की दोस्तों बोपाल की प्रतिवावान क्रिकेटर सौमय तिवारी अंडर 19 महिला वर्ल्ड क में खेले जाने वाले वर्ल्ड कप में हिस्सा लेगी और अंडर 19 महिला क्रिकेट इसी साल से शुरूवा है यह पहला ही अंडर 19 महिला वर्ल्ड कप है विवेक सागर का समन्द किस खेल से है तो इनका समन्द है होकी से यह कोशन MPPC 2021 प्री के एक्जाम में बुचा गया था ठ अज के लिए आपका कोशन है दोस्तों और यह कोशन MPPC प्री में भी पूचा जा चुका है और यह ही कोशन अभी हाली में जो इसी रीडियो का एक्जाम हुआ था उसमें पूचा गया था मद्दप्रदेश में सबसे अधिक तापमान पया जाता है इन दोर में वोपाल में या सहडोल में तो इसका आंसर सभी लोग दीजिएगा दोस्तों यह है हमारे टेलग्राम चैनल टार्गेट सीविल सर्फिस तो इस पर डेली ट्वेंटी कोशन के क्विजेस होते है तो इसमें आप भी पार्टिपिट कर सकते हो टेलेग्राम चैनल के लिंक आपको मारे जरू करेगा अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लिजिए थैंक यू सो मच फ़र वाचिंग इस वीडियो